तो बच्चों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल एच्पी ट्यूशन क्लासेस में ठीक है तो यह डिमांडेट वीडियो है बच्चों ने बोला था काफी बच्चों ने कि सेस्टी में दो चैप्टर आ रहे हैं तो उनकी नोट्स बना दो तो उसी दो चैप्टर के बारे में डिसकस करेंगे और इस से पहले ध्यान में रखना मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके लिए अससमेंट एसस्टी का ट्रम टू का और प्रैक्टिस पेपर तो इस वीडियो को कॉमेंट में लिंक पेस्ट है उपन करके जरूर देखना तयार करना क्योंकि उसमें से ज़्यादा कोशन आने के चांसेस हैं ठीक है तो पेपर देने लाश्ट में करने के लिए उनको आप टाइम देना बाकी जवार है पहले उसको अटेम्ट कर लेना और लाश्ट में बना बना के लिखना उस को बट छोड़ना मत ठीक है न एक ची ध्यान में रखना तो देखो कुसमें में इंपोर्टेंट इसमें टोपिक क्या है जैसे पह लखो अन्यमित सत्ता के विरोधी सभी धर्मों का आधरियूं सम्मार अगला परिवर्तन वादियों के मुखी विचार क्या थे तो इसमें भी कोई दोख में बहुमत आधारित सरकार के पक्षधर थे महिला मताधिकार अंदुलन का समर्थन ठीक है न आगे जिसे कोशना दे दोखे कि क्रांती के दुस्ट परिडाम क्या क्या थे दिलीकौ काम की लंभी वधिकम मस्दूरी बेरोदगारी और यस Saab सफाई की आभ्योष्ध है यह सब क्या थे दूश परिडाम थे गलत परिडाम थे अगया जैसे कोशन समाज़वादिय के मुखव विचार क्या थे त दिहान रखना यह लिखने कोई दो तीन पॉइंट सारे देश में हड़ताले होने लेकिन विस्विध्याले बंद कर दिये गए ठीक है वकील डॉक्टर इंगेर वा अन्निमद्वर के काम गारों ने सम्मिधान सभा के गठन की मांग करते हुए यूनियन ऑफ यूनियन की साप करना की ठीक है तीन पॉइंट काफी है आगे जैसे मालों यह मैंने पर्थम विस्विध्य का हुआ उन्नीसो चौदा सब्सविध्यान पहला विस्व युद्ध्य ठीक है आगे यह सब छोड़ो बस मेन में रिपीट कर लो बस जैसे अप्रेल थीसिस क्या है तो महान वोल्स युद्ध की समाप्ति दूसरा सारी जमीने किसानों के अवाले तिसरा बैंकों का राष्टी है करण ठीक है कि आगे देख़ों इसमें जैसे यह कॉष्ण है मेन इप्रेंट है अक्टूबर करांती के बाद क्या बदला जो पर क्रांती हुई थी उसके बाद क्या बदला तो इसमें से तीन कॉंट ले में इसको व्याद कर लें ठीक है अगला कि इसमें जैसे पहला कॉस्टन है जैसे कि देख रहे हैं आप साम्या सामयवादी पिचार के संस्थापक कौन थे तो कार्ल मार्क्स ठीक ना ऐसे खूने रभिवार का संबंद रूस की किस करांति से एंदिस तो पांच रूस में संपन किसानों को खुलक का जाता है ठीक है खुलक अब जैसे इन दोनों कासल देखो अपरेल 20 किस ने दिती लेनिन ने ठीक है ना आगे देखो कुछ मेंन कोशन है यह सब बांके छोड़ो तो हाँ किसमें देखो जैन से यह कोशन मेंने लेनिन की अपरेल थिसिस की मुख्य मांगे क्या थी यह असेस्मेंट में कर रहे क्यों तीन मांगे मैंने भी बताया पढ़़ो अच्छे से अगला सबसे इंपोड़न कोशन यह खूनी रभीवार की घटना का वरणन करो खूनी रभीवार की घटना का वरणन तो इसका आंसर देखो तो खूनी रभीवार की घटना में लिखो के रूस के जार का सासन अत्याचार पूर्ण होना रूस में जार का सासन था अत्याचार थ जनुवरी 1905 में एक रभीवार को लोगों का जार से मिलने और याच्का देने का प्रयत्न हुआ मिलने के स्थान पर मजदूरों पर हमला किये गए हमले में सो से जादा मजदूर मर गए तीन सो गायल हुए यही घटना खोनी रभीवार के नाम से जानी जाती क्यों उस दिन रभीवार था ठीक है यह ध्यान में रखना है अगला कि इसमें से आगे वाला को देशलमें नेंइस उसतर की रूस में भूई आक्टूबर क्रांति का व्रण employ क thief यह analyse हम भी सुद्ध का रूस की अर्थ वेस्ता पर क्या वहाँ पड़ा ठीक नहीं यह तिन ओहां यह 11 वाला कोशन भी उदारवादियों और परिवर्तनवादियों में क्या अंतर था तो आठ नो दस ग्यारा इनके आंसर एक साथ देख लो महीं से आप तैयार कर लेने हैं यह आंस पर दो दो पॉइंट आपको लिखना है थीक है तो यह जो यह में कोशन थे आपके सेकंड चेप्टर के ठीक है अब अगला चेप्टर देख लो थर्ड थर्ड क्या है चैप्टर थर्ड है नाथसी वाद और हिटलर का हुद ए इसमें देखो सबसे पहला में चीज प्रथम प्रथम जब्राश्टे ब्रेटें फ्रांस सव्य संग अमेरिका अधुरी राष्टे जर्मनी इतली जापान यह जिसान में रखना ठीक है वर्थाई कि संदि हिटलर का उदे और पता निया ध्यान में हिटलर पॉस्टिया में पैदा हुआ थे यह पॉइंट आप पढ़ देना ठीक है यह मैंने इसमें समझो नाथसी जर्मनी में युवाओं की सिति कैसी थी जर्मान और यहुदियों के बच्चे एक साथ बैट पढ़ नहीं सकते थे ठीक है ना समझ में है दूसरा जिप्सियों सारी रिक रूप से अक्षम और यहोदियों को स्कूल से निकाल दिया गया ठीक है ना और सबसे में जो देखो जो पॉइंट आपको इजी रहे उसको याद किया करो जिससे यह लिखा है इसमें 14 साल की उम्र से उम्र में सभी ठीक वाले बच्चों को जर्म देने उनका प्रथम करते बें बताया जाता था देने का ठीक है ना आगे नसली की सुद्धता बनाया रखना यहोदियों में दूर रहना और बच्चों का नासी मूल मानिताओं की सिक्षा देने का दायत उन्हें सौंपा गया 1937 में हिटलर न मारी के सस्ते टिकट और ज्यादा बच्चे पैदा करने वाली माताओं को कहां से चांदिस होने के तम के दिया जाते थे फिनाम में ठीक ना यह द्यान में महिलाओं की हालत है अगला यह सब छोड़ो आगे बढ़़ों इसको द्यान में हिटलर कहां पैदा था आउस्ट्रि में नहीं इसमें से एक दो कोशन बन जाएगी इन चारों पॉइंट में से ठीक ना धुरी मित्र आगे देखो दूसरे भी सुद में अमेरिका ने ठीक ना तैसे हिटलर की कुप्चर प्लिस का नाम और यह फिर नौवा भी कोशन इंपोर्टेंट है दसमा भी है यूंग फोग नौंबर का प्राधित इनके आंसर देख लो पले इसमें सब पढ़े ना और हाँ यह भी जरूरी है आपके लिए यह मैचिंग वाला ठीक ना जर्मनी दुरी राष्ट ग्रिटेंट इतली और स्टेवल इनके आंसर देख लो आप ठीक है यह एक अंकोले सब क्यांसर है यहां तो यहां तो इसमें बस यही तक मैंने जर्मन नवंबर का पराधि कहा जाता था यहां 14 तक बोल देना बस ठीक है आगे कुसंदेगो जो तीन से चार नंबर हो में ज्याता है संदी की सर्थे बताईए तो पहले आंसर देख लो आंसर फर्श तीन से पांच वाला देखो सर्थे क्या थी पहला युद्ध के लिए जर्मनी को जिम्मेदार ठहराना अपने सारे उपने बेस छोड़ने पड़े कोले के भंडार फ्रांस को देने पड़े छे अरप आ पताई खने संसाथनों पर यह था यह सर्थे ठीक अगला कोसन देखो जो मेन के यह को संमाज में अवर्तों की क्या भूम कहीं थी आंसर देखो अंब कर में नाजसी समाज में अउर्तों को आरे संस्कृतिया और नसल का धौजबाहक माना जाता था उनका करते बच्छी मा बनना सुध्य और रेक्ट वाले बच्चों को जरम देना और उनका पालन पोसल करना था बस दो पॉइंट काफी है ज्याद में बढ़ो ठीक है दो काफी है दो याद को लोग होते है अगला अगला में कोशन है आपका ठीक है वर्चाय की संधी दुस्य दुतिये विस्विद् को समाप नहीं किया गया पर आजित राष्ट जर्मनी पर अपमांदनक वर्चाय की संदीथ हो भी गई विजित राष्टों की आसाएं पूरी नहीं हुए जर्मनी पर छेषप का जुर्माना लगाए राऑन लेंड परमित्र राष्टों ने कभजा कर लिया एक दूसरा उन की आसमों को पूरा कर सकता था यह सब पॉइंट है ठीक है अगला कुस्ण देखो अगला कुस्ण जो में नहीं यह देखो कि 1929 से 32 की आर्थिक महामंदी पर अमेरिका पर क्या प्रभाव पड़ा ठीक ना इसका अंसर देखो इन तिन सालों में अमेरिका की राष्टि आया आधी रहे गई फैक्टरिया बंद हो गई निर्याद गिर्ता जारा तक किसा में ठालत खराब थी सट्टे बाज बाजार में पैसा कीच रहे थे इसका अंसर हो जाएगा है ठीक ना यह ध्यान में रखना है तो यही इतने main question इस main main important question है बाकि आप assessment जरूर तयार कर लीजिए ठीक ने इससे बार कुछ नहीं आएगा दूसरी बात पेपर में आपको घबराना नहीं है अच्छे से question attempt करो जो question आपको अच्छे सा रहा है पहले उसको आप अच्छी राइटिंग में लिखो फिर जो question नहीं आ रहा है उसको last के लिए छोड़ो last 8-10 घंटे में जो नहीं आ रहा है उसको बना बना के लिखो यह चीर ध्यान में रखना पर छोड़ना मत ठीक ना जो भी आपक करना बस पेपर आपका अच्छा जाएगा पेपर जी आएगा डिफिकल्ट नहीं आएगा तो आज की वीडियो में था मिलते हैं एक्ट वीडियो में थाएंक्यों फॉर वाजिंग दिस वीडियो एंट टेक के